हाई फ्रेंड्स सीवा मोबाल टेक प्लस में आपका स्वागत है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल ऐकान दबाए और आल पे किली करें ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले अद्र, जैसे तरह से लावा लिके रुके रहेगा पर आपके फोन में अगर पैटर लॉक लगा है या पासवड लॉक लगा है तो भी आप इस फोन को hard reset करके ठीक कर सकते हैं ठीक है तो चलिए आज मैं आपको इसे hard reset करने के बारे में बताता हूँ तो चलिए सबसे पहले इस phone को हम लोग power off कर लेते हैं तो power off करने के लिए इस phone का battery को हम लोग एक बर remove करके फिर से लगा देते हैं ठीक है इस phone को hard reset करेंगे तो द्यान से देखिए क्या करना है यह इसका volume up button है यह down button है यह power button है तो हम लोगों को volume up button को दवाना है फिर power button को दवाना है चलिए पहले volume up button को दवा दिए फिर power button को दवा दिए आप power button छोड़ up button द्वान को में जाना है आपको ने स्क्रीन पे कुछ दीख रहा होगा अब बटन भी छोड़तेंगे तो Suroid impact द्वार के हमों को सब से Curiosity mostly करना है अब सबसे उपर में बेवीकल हर्मल्च करने की रिशिन एक हैब आलोगों को मैं दिख दिख़ाए अब क्या करना है पावर बटन को दवाये रखना है और बोलियम प्लस बटन को एक वर प्रेस करना है चलिए ट्राइब करते हैं नहीं हुआ नहीं हुआ फिर से एक वर ट्राइब करते हैं पावर बटन को दवाये रखेंगे और बोलियम प्लस बटन दवा दिये ठीक है अब हम ब्लोम डन बटन दबाखर वाइब डाटा फोटरे डिर्इसेड पर आ जाना आए और पार बटन से कने कर देना है ठीक है यहां नो यह समांग रहा है तो हम लोग वोलग डाटा फोलेब को डैतलन से एसक Ja ठीक है अब क्या करना है यहां सब स्प्र में लिखा है रिबूट सिस्टम ना हो तो हम लग पावर बटन का यूज करके इस फोन को रिबूट कर देंगे अब हमारा फोन जो है रिबूट मूड में चला गया है यहां पर आपको 5-6-7 मिनट लग सकता है तो जब तक आपका फोन खुद बखुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक आपको इसमें कुछ नहीं करना है फ्रेंट अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन दबा दे मेरे चैनल पर आपको और भी मोबाइल से जूरे बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रोब्लम का सोलिशन कर सकते हैं जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे चैनल का हिस्सा बने फ्रेंड यहाँ पर थोड़ा सा समय लगेगा इसलिए मैं अपने वीडियो को थोड़ा सा बगा रहा हूँ ताकि आपका किम्ती समय बरबाद ना हो चलिए मैं अपने वीडियो को थोड़ा सा बगा दिया हूँ अब हमारा फोन इसी तरह से स्टार्ट हो जाएगा अब हम इन लोग यहाँ पर start पर type करके step by step आगे बढ़ेंगे और अपने mobile को setup करके चला सकते हैं यहाँ आगे बढ़ने के बाद आपको gmail account मांगेगा तो आप अपना gmail account डाल कर इस phone को चला सकते हैं तो मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्वाद थैंक्यों दोस्तों